प्यारे साथियों, आप सभी का वेलकम है आप सभी के चैनल L2 Bhaiya पर। देखेंगे जैसा कि कल या परसों हमने एक पोस्ट डाला था, यही पोस्ट है जिसका मैं इस वीडियो में चर्चा करने जा रहा हूँ। बताया था कि Madrasa board के student को मिलेगा 4lakh Rupya. जी हाँ, ये बिल्कुल सही न्यूज़ है और सटीक न्यूज़ है, 100% सही है। तो अब ये कैसे मिलेगा रुपया और क-, अ, कि, किस student को मिलेगा, लड़का को मिलेगा या फिर लड़की को मिलेगा, वो सभी चीज़ आगे हम विस्तार से बात करेंगे, तफसील से बताने की आपको मैं कोशिश करूंगा। तो इसलिए आप video को शुरू से लेकर अंत तक ज़रूर देखिएगा और बिना स्किप किए हुए देखिएगा। और इसमें जो साथियों ये जो मैं डाला था, इसमें देखिए कुछ student का कमेंट कितना अच्छा अच्छा आया, उसे भी मैं सुनाने की कोशिश करता हूँ। देखिए एक भाई हैं जिनका ये, अ, अ, क्या कहते हैं अपना, अ, नाम लिख रखा है तालीमी चैनल। देखिए ये तो बहुत अच्छे शिक्षित भी लग रहे हैं, पढ़े लिखे भी अच्छे जानकार भी लग रहे हैं जहाँ तक मुझे लग रहा है। इनका कहना है कि अरे भाई कुछ सोच समझ कर बोला करो, कुछ भी मत फेंको वरना फिर तुम भी फेंको में शुमार हो जाओगे। हम लोग तुम पर भरोसा करते हैं तो इसका गलत फ़ायदा मत उठाओ, रियल बात बताओ। जी हाँ बिल्कुल, आपको मैं रियल ही बात बताता हूँ। अगर आप इतने ही अक्लमंद और समझदार होते तो आप हमारे video का इंतज़ार करते कि उस video में मैं आपको क्या बता रहा हूँ, लेकिन आपने इंतज़ार नहीं किया, फ़ौरन कदम उठा लिया। समझदार आदमी वो नहीं होता है कि जो कोई भी बात हो और बिना सोचे समझे कमेंट कर दे। तो इसीलिए बराए मेहरबानी कमेंट करें तो थोड़ा सही से आप कमेंट करें। उसके बाद देखेंगे ये कह रहा है कि अरे भाई आ, क्या कहते हैं 10,000 देने में एक साल लगता है Madrasa board और 4lakh रुपए मिलेगा, ये भी है। उसके बाद देखेंगे यहाँ पर, उसके बाद ये कह रहा है कि अच्छा वो कैसे मिलेगा, मुझे तो नहीं यकीन। तो चलिए आपको मैं यकीन दिलाता हूँ, आपको ये 4lakh रुपए कैसे मिलेगा और किनको मिलेगा और ये कब तक में आ जाएगा। तो चलिए साथियों मैं video को शुरू करता हूँ। इससे पहले आपसे एक छोटा सा गुजारिश है कि अगर आप इस channel पर पहली बार विजिट किए हैं तो channel को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा और video पसंद आए तो लाइक भी ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए video को शुरू करते हैं। देखेंगे साथियों, अगर आप बिहार में हैं और Madrasa board से आप फ़ोकानिया, मौलवी, आलिम, फाजिल अगर आपका क्लियर है तो आप इस video को ज़रूर देखेंगे। जिस आ, क्या कहते हैं, चलिए सबसे पहले मैं इस टॉपिक पर बात करता हूँ, ये 4lakh रुपए है क्या और कैसे मिलेगा। तो देखेंगे बिहार सरकार की जानिब से प्यारे साथियों एक योजना चलाई जा रही है जिसका नाम है सात निश्चय योजना। यानी कि बिहार के मुख्यमंत्री श्री नीतीश कुमार जी के तहत ये सात निश्चय योजना के तहत जो है साथियों इसमें आ, सात तरीकों के योजना यानी कि सात तरह का जो योजना होता है वो दिया जाता है, जिसमें अभी जो है साथियों फ़िलहाल तीन तरह का योजना इसमें चलाया जा रहा है जो कि बहुत ही फेमस और अच्छा योजना है। वो सबसे पहला देखेंगे डायरेक्टली यहाँ पर आप देख रहे हैं सबसे फर्स्ट नंबर में है बिहार student क्रेडिट कार्ड योजना, उसके बाद है मुख्यमंत्री निश्चय स्वयं सहायता भत्ता योजना, उसके बाद है कुशल युवा कार्यक्रम।
यानी कि सबसे पहले मैं बात कर लूँ इसमें ये तीन योजना के बारे में जो कि ट्रेंडिंग में अभी चल रहा है और आपको मैं 4 लाख रुपए के बारे में जो बताया हूँ वो भी क्या है। तो साथियों सबसे पहले इसमें जो मुख्यमंत्री निश्चय स्वयं सहायता भत्ता ये क्या है, तो इसको बोला जाता है साथियों बेरोजगारी, यानी कि अगर आप ट्वेल्थ पास कर रखे हैं, यानी कि अगर आप मौलवी पास कर रखे हैं तो आपको हर महीना में हज़ार रुपये के प्रति माह के दर से आपको दी जाती है। उसके बाद है कुशल युवा प्रोग्राम यानी कि के वाई पी, ये कोर्स बिल्कुल निःशुल्क करवाई जाती है बिहार सरकार की तरफ से कि कोई भी स्टूडेंट क्या कहते हैं कंप्यूटर के नॉलेज से वंचित न रह पाए, बच न पाए। ये हो गया। अब चलेंगे हम 4 लाख की जो बात की है वो है बिहार स्टूडेंट क्रेडिट कार्ड। जी हाँ साथियों, ये बिहार स्टूडेंट क्रेडिट कार्ड क्या है, सबसे पहले मैं बता दूं ये जो 4 लाख रुपए है वो आपको वैसे नहीं मिल जाएगा। ये 4 लाख रुपए का जो है ये नीतीश कुमार बिहार सरकार जो है वो आपको लोन प्रोवाइड करवाती है। यानी कि इसमें क्राइटेरिया ये रखा गया है, योग्य योग्यता ये रखी गई है कि अगर आप मौलवी पास हैं, मौलवी कहें तो अगर आप इंटर पास हैं, चाहे बिहार बोर्ड से हो चाहे Madrasa board से हो, तो आपको बिहार सरकार की तरफ से 4 लाख रुपए का लोन दिया जाता है। वो लोन जो है साथियों वो कैसे मिलेगा, अगर आप मौलवी पास कर रखे हैं या फिर ट्वेल्थ पास कर रखे हैं, बिहार बोर्ड से हो या Madrasa board से हो, तो आपको 4 लाख रुपए का ये लोन दिया जाएगा। लेकिन ये जो लोन मिलेगा आपको कैसे मिलेगा, इसके लिए जो सबसे पहले आपको ऑनलाइन आवेदन करना पड़ता है। उनके बाद हर डिस्ट्रिक्ट में जो प्यारे साथियों जितने भी बिहार में डिस्ट्रिक्ट हैं उसमें एक डी आर सी सी, क्या चीज़, डी आर सी सी रहता है, जिसमें के इसका रजिस्ट्रेशन हुआ करता है। तो इसमें जो है 4 लाख रुपए आपको हाथ में नहीं दे दिया जाएगा। ये 4 लाख रुपए जो है प्यारे साथियों आपके आगे की पढ़ाई के लिए दी जाती है। यानी कि मान लीजिए अगर आप मौलवी पास कर चुके हैं, अगर आप आलिम में एडमिशन करवाते हैं तो आपको ये रुपया दिया जाएगा उन कोर्स को करने के लिए। अगर आप मान लीजिए आगे के लिए आप बीसीए करना चाह रहे हैं या फिर बीबीए करना चाह रहे हैं, उसके बाद और भी बहुत सारे कोर्सेज हैं ऐसे कि वो करवाना चाह रहे हैं और आपके पास रुपया नहीं है, तो आपको सरकार जो है 4 लाख रुपए का लोन देगा। ये जो 4 लाख रुपए का लोन देगा, अगर आप बॉयज़ हैं यानी कि अगर आप लड़का है तो इसमें आपको 4 परसेंटेज के तौर पर आपसे रुपया लिया जाएगा। अगर आप लड़की हैं तो आपको एक भी परसेंटेज के हिसाब से आपका सूद जिसे कहा जाता है वो नहीं, चार चार लाख रुपए का 4 लाख रुपए आपको देना पड़ेगा। वो कैसे देना पड़ता है साथियों, वो चुकाना कैसे पड़ता है, वो सभी मैं इस video में आ, कवर कर रहा हूँ कि सबसे पहले तो इसमें चुकाना इस तरह पड़ता है कि अगर आपको 4 लाख रुपए का लोन दिया गया, अगर आप मान लीजिए सपोज that BCA course कर रहे हैं, तो ये कोर्स को फाइनल होते ही आपको जैसे ही सरकारी जॉब लगे, इसमें छः साल का वक्त दिया जाता है। आपको खुद से भी जॉब खोजने के लिए कहा जाता है और सरकारी से भी अगर आपको जॉब लगता है तो उसमें तो मान लीजिए अगर आपको सरकारी की तरफ से जॉब लग गया छः साल के अंदर, तो जैसे ही आपको जॉब लगा और एग्जाम्पल मान लीजिए कि दस हज़ार रुपये आपको पर मंथ मिल रहा है, तो इसमें से आपको आठ ही हज़ार रुपये सरकार देगी, दो हज़ार रुपये आपका स्टूडेंट क्रेडिट कार्ड के जो आप लोन लिए हैं उसके लिए काट लिया जाएगा। उसके बाद साथियों अगर आपके पास छः साल के अंदर छः साल के अंदर कोई ना कोई जॉब तो ज़रूर मिलेगी, प्राइवेट जॉब ही मिली है तो मान लीजिए प्राइवेट जॉब आपका अगर बीस हज़ार रुपये पर मंथ का है तो इसमें से आपको चार परसेंटेज के हिसाब से यानी कि हर महीना उसमें से आपको वही चार हज़ार से पाँच हज़ार रुपये जमा करना पड़ता है। तो इस तरह से इसको चुकाना पड़ता है। अब जो साथियों ये जो स्टूडेंट क्रेडिट कार्ड के तहत जो योजनाएं चलाई जाती है तो ये रुपया आपको हाथ में नहीं दे दिया जाएगा, न कि बैंक में भी नहीं भेजा जाएगा। ये डायरेक्टली आप जिस कोर्स में एडमिशन लेंगे उस कॉलेज के द्वारा डायरेक्ट उस कॉलेज में ये रुपया जाएगा, यानी कि आपको सिर्फ डीआरसीसी ब्लॉक जा कर के रजिस्ट्रेशन करवाना है और जि, जिस कोर्स के लिए आपने एडमिशन लिया है उस कॉलेज में वहाँ का फ़ी स्ट्रक्चर होगा, उस कॉलेज का रसीद होगा, आइडेंटिटी कार्ड वगैरह जो भी होगा उसको अपलोड कर दिया जाएगा। और मान लीजिए बीसीए कोर्स अगर तीन साल का है तो इसमें सेमेस्टर वाइज आपका रुपया लगता। मान लीजिए फर्स्ट साल में आपका दस हज़ार रुपये खर्च हुआ तो दस हज़ार रुपये जो आपका लगा तो ये डायरेक्टली आपको नहीं देना है। ये जो है क्या कहते हैं डायरेक्ट बिहार सरकार के तरफ से ये जो रुपया आएगा वो कॉलेज में इनके डायरेक्ट कन्वर्ट हो जाएंगे, यानी कि इनके कॉलेज ही में वो रुपया चले जाएगा। तो इस तरह से ये रुपया मिला करता है। तो साथियों अगर आप चाहते हैं कि इसमें रजिस्ट्रेशन किस तरह करवाना है और आप अगले कोर्स के लिए पढ़ाई के लिए इसमें लोन लेना चाह रहे हैं, ये रुपया लेना चाह रहे हैं, तो वो कैसे अप्लाई करेंगे, कैसे मिलेगा, तो आप कमेंट ज़रूर कीजिएगा। मैं उस पर पूरी तरह एक वीडियोस बना दूंगा जिसमें आप सभी खुद से अप्लाई कर सकते हैं और डीआरसीसी में जाकर सभी डॉक्यूमेंट को जमा करके आप आगे की पढ़ाई के लिए अपना आ, क्या कहते हैं करियर बना सकते हैं। तो ये प्रक्रिया क्या कहते हैं मुझे मालूम नहीं था, लेकिन हमने सर्च किया आ, तो इस पर बताया गया और इसमें हमने फ़ोन भी किया हेल्पलाइन नंबर पर। तो मुझे शक ये लग रहा था कि शायद हो सकता है कि Madrasa board के student को रुपया नहीं मिलता होगा, लेकिन उन्होंने कहा कि बिहार में अगर कोई भी बोर्ड से आपने ट्वेल्थ क्लियर कर रखा तो आपको ये ए, क्या कहते हैं 4lakh Rupya का लोन दिया जाएगा। तो जी हाँ साथियों, जहाँ तक मुझे उम्मीद है कि आपको ये video बहुत ही काफ़ी पसंद आई होगी। तो video को ज़रूर लाइक कीजिएगा और कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा कि रजिस्ट्रेशन कैसे करना है और क्या कहते हैं डीआरसीसी वगैरह कैसे जाना है। तो ये इसके लिए कमेंट ज़रूर कीजिएगा कि बनाओ या ना बनाओ। अगर बनाना है तो यस लिखिएगा और साथियों मैं ज़रूर बना दूंगा। उसके बाद साथियों उस video में सारा चीज़ मैं कन्वर्ट कर दूंगा ताकि आपको आगे की पढ़ाई के लिए कोई भी दुश्वारी पेश ना आए। तो चलिए साथियों फिर मिलते हैं नेक्स्ट video में नेक्स्ट टॉपिक के साथ।